Samsung के J-Series का स्मार्टफोन लाँच हो गया ही, यह है Samsung का J6 Plus, दिखाएंगे इसकी एक्स्क्लूसिफ अन्बॉक्सिंग टेक तक पर Samsung लाँच किया है अपना नया स्मार्टफोन, Samsung Galaxy J6 Plus और आपको दिखा रहे हम उसकी एक्स्लूसिफ अन्बॉक्सिंग टेक तक पर आज ही एफोन लाँच हुआ है भारत में, देखते हैं कैसा है एफोन और लेट्स जिस्ट अन्बॉक्सिस न्व फोन J6 Plus के साथ ही J6 4 भी लाँच हुआ है J6 4 Plus और फिल्हाल ऐसा है ये फोन आप देख सकते हैं This is how it looks, let's just keep the phone aside और अब देख लेते हैं की बॉक्स में और क्या-क्या कॉंटेंट है So, ये है J6 Plus Samsung का जो भारत में लाँच हुआ है और contents जैसे आप देख सकते हैं, डाप्टर दिया गया है इसके साथ वही आप देख सकते हैं, headphones है जो की बॉक्स से निकले है, quick start guide है, sim injector है and the USB cable and again like you can see it is a micro USB cable type C नहीं है So, now let's just get on to see the real thing which is the smartphone So, आप देख सकते हैं, phone की screen काफी बड़ी है और 6-inch screen है HD Plus and infinity display है ये, with 2.5 curved glass display आप एक बाद जो खास यहां देख सकते हैं, वो ये कि इस बाद जो Samsung ने जो पार बटन है उसी में fingerprint scanner भी दिया गया है, so every time आपको जब अपने phone को unlock करना होगा तो आप simply power button पे जा सकते हैं, यहां आपकी finger scan हो जाएगी and the phone will unlock for you So, this is the power button जिसमें अब fingerprint sensor भी दिया गया है वही अंदर की तरफ आप देख सकते है, speaker दिया गया है तो थोड़ा अंदर की तरफ है So, this is something new just to make sure कि जो लुक है वो फोन की खराब नहों काफी खुबशूरत फोन है, 178 grams इसका बजन है, तो काफी हलका भी है, it's not very heavy बाक साइड में आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का है, screen जो है इसका जो resolution है 1480 is to 720p नीचे के तरफ आपको दिखा है, तो आप देख सकते है, micro USB port है, साथी 3.5 mm jack है with a microphone वही इस तरफ आप देख सकते हैं, SIM slots दिये गए हैं, वही यहां पर आप देख सकते हैं, volume rocker button है तक आप इसको बढ़ा सकते हैं, memory को, Slimsauce आपको दिखा देते हैं, आप देख सकते हैं, यह SIM 1 के लिए slot दिया गया यहां and then SIM 2, यानि दूसरे SIM के लिए साथी microSD slot है, वह dedicatedly दिया गया है, तो यह एक अच्छी चीज है इसमे कि आप storage जो है, आप देख सकते हैं, और साथी अब बात करें बाखी चीजों की तो यह Android Oreo पे चलता है, और बैटरी की बात करें तो 3300 mh की बैटरी है, जो की काफी बहतरीन है as per the other specs of this smartphone, camera जो है इसमें rear camera दिया गया है, dual rear camera है, यह आप देख सकते हैं, dual rear camera setup है with LED flash, साथी 13MP प्लस 5MP का combination है जो यहां दिया गया है, Samsung की branding आप देखी सकते हैं, और जो back side से है, वो काफी खूपसूरत cover दिया गया है back का, वहीं, front camera की बात करें, तो front camera is 8MP, जी हां, 8MP का front camera है, 4G phone है, 4G वोल्ट है, Wi-Fi इसमें चलता है, 3.5 mm jack हमने आपको बताया था, इसमें दिया गया है, और आप इसमें FM radio भी चला सकते हैं, तो यह J6 phone जो है, भारत में launch हो गया है, साथी Bix भी इसमें दिया गया है, जो की काफी मदद करेगा आपके और Samsung का patent है, in terms of assistance, वहीं आप इधर भी देख सकते हैं, ती किस तरहे का है phone है, आपको सारे ports हमने दिखा है, J6 Plus है यह, काफी अच्छी और बड़ी screen इसकी दे दी गई है, one thing that I liked is, the fingerprint scanner जो है, वो पाव बटन पे की दे दिया गया, तो यह काफी एक अच्छी चीज इसमें दी गई है, कीमत की बात करें, तो बता दें कि इसकी कीमत 15,990 रुपे देखी गई है, और आप इससे exclusively खरीच सकते हैं, online portals, flip card से, वहीं आपको बता दें कि बायमे पाव बटन के साथ में ही है, which is a very good thing, so आपको वो भी दिखा देते हैं, so जो scan है आपको करना है अपना finger वो आपको पाव बटन पे ही scan करना परेगा, थोड़ा सा बटन जो है, slightly space कम है उसमें as compared to the other, अब अगर में जो फोन को खोलना है, besides the face unlock, आप देख सकते हैं, काफी fast औ अपने अच्रागन 425 प्रोसेसर दे आ गया है, जो के अध्रीनो 308 GPU के साथ चलता है, और वही ये तीन कालर में वैलेबल है, फिलहाल ये कालर ब्लैक है जो आप देख सकते हैं, ये ब्लू और रेड में भी आप धरीच साथने हैं, ये ब्लू और रेड में भी आप खरीच स